देखिए मैं समाजता हूं की भाज़ेपा में मनो सिनह जी चंद वैसे नेताओं में हैं जिनके अंदर काविलियत है कि आउट आप बॉक्स सोच सकते हैं और सलाह किसी भी दायरे से आ रही हो उसको सुन सकते हैं अमल करना तो बहुत कुछ डिपेंड करेगा लेपनेंट गवर्नर को केंड़ी से क्या इशारा है लेकिन मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि एक साल पश्चाथ करश्मीर अभी भी खुली हवा में सांस लेने को तरफडा रहा है अस्पताल लगभग डिलापिटेटेट कंडिशन में हैं नॉन फंक्शनल हैं स्कूलों की वही हालत हैं सडकें सुनसान हैं टुडिजम में सिंबॉलिक चीजें होक करके लोग ख्याती बटोडने की कोशिश कर रहे हैं मैं वक्ति का तोर पर गवाव हूं कि कई च्छातरों के सेशन खत्म हो गया मिस हो गया तो मैं तो उमीद करूंगा कि लिफ्टेंट गवर्नर साब सबसे पहले अहां पुलिटिकल प्रोसेस बहाल करें महभूबा जी जैसे लोगों की रिहाई की फौरी तोर पर कोशिश करे हैं और जितने पुलिटिकल प्रिजिनर्स हैं एक साल के अंदर उनको बाहर निकालें ताकि जो हम सामान्य कहते हैं और जो सामान्य दिखता है दोनों के बीच की जो मीलों का फासला है वो खत्म हुआ अब लगता है कुछ व्लासा हो बाएगा है देखिए मैं समझता हूं कि CBI की तो कई सारी हमने पहले इंवेस्टिगेशन देखी हैं जो पॉट्स टप रही हैं जिन में कोई नतीजा नहीं आया कुछ साल हेडलाइन मैनेजमेंट हुआ हम चाहते हैं सो शान सिंग राजपूत दुखत इस हादसे को हेडलाइन मैनेजमे इस यह भी होनी चाहिए अब मैं समझता हूं हम सब की कि हमने एक मौत को जो रेस्पेक्ट मिलना चाहिए और डेफ डिजर्व रेस्पेक्ट उसके मद्दे नजर हम पिपली लाइव करन ना करें इसका वो बहतर होगा कि सीधी सी बात है कि चाइना को लेकर के हमसे लगातार गलतियां हुई है भारत सरकार मतलब अगर मैं कुछ ना करूं चार-पांच ऐसे पत्रकार हैं जो रिपोर्ट्स अलग-अलग अख़बारों में आई हैं सिर्फ आप एक अख़बार नहीं कह सकते हैं वो लगातार कहत रहे बावजुद उसके डिनायल मोड में रही डिफेंस मिनिस्ट्री एक्स्टरन अफेर्स मिनिस्ट्री और उनके बयानों में विरोधा भास रहा बर बर हत्या हुई हमारे जवानों की और उसके पास्चात लगा कि हम इस बात में ज्यादा चिंतित हैं कि कैसे डोमेस्टि की वेबसाइट पर आता है अग्रेसिन की बात आती है कि जग अच्छा शब्द चुना जाता है इंट्रूजन के बदले आप कहते हैं अग्रेसिव पोस्च्चर सच तो यह है कि अगर पूरा इलाका देखें गलवान डिपसांग पैंगॉंग वहां सेमी परमानेंट स्ट्र प्रक्षर बनाया गया है मेरा सीधे तौर पर मनना है कि आज जब डिफेंस मिनिस्ट्री की वेबसाइट पर फिर हट आया क्यों गया और सीधे तोर पर मैं चिंतित इस बात को लेकर हूं कि चाइना को लेकर के हमारी डिप्लोमेसी ट्रेल बिलून डिप्लोमेसी लगातार रह रही है एक दूसरे परोसी के लिए जितना नो नॉनसेंस पॉलर पालिसी हमारे रॉवस्ट पॉलिसी है पाकिस्तान के बरक्स हमारे ओहुदेदार लोग चाना का नाम तक लेने से कत्राते हैं यह संदेश मैं समझता हूं डिप्लोमेसी के लिए एक बेहतर संदेश नही है और यह कहा गया है कि कि इस बाइस में वो वापस आएंगे अगर इस तरह की कोई चीज़ आप कर रहे हैं इसका मतलब आप में इमानदारी की बेहत कमी है पारदर्शिता की कमी है और यह हॉलो सिंबॉलिजम से ज़्यादा कुछ नहीं ABP News आपको रखे आगे